लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटन को प्रेस करें बहुत गैरी दोस्ती है उस प्रोफेसर से दोस्ती पुर्बानी चाहते है करें तेड़ से करें ऑड़ानी पुर्थेस्ट अबकाल से करें क्या प्रोफेसर बहुत तरस आता है तेरी इस हालत पर मगर क्या करो तेरी जबान सच्चाई का जहर कुछ ज्यादा ही उगलती है आज तेरी बीवी अचानक तक्रा गई तेरे साथ फेरे लेने की सजा काट रही है बेचारे अरे तू तो तूटे फूटे फर नीचर की तरह घर के किसी कोने में पड़ा होगा उस बेचारी का खयाल कौन रखता होगा कौन है भाईया लाइए फोन दीजे मुझे भाईया फ्लीज मुझे बात करने दीजे अलो अलो कौन था आपने मुझे बात क्यों नी करने दी जब आप बोल ली सकते तो फोन क्यों उठाते आप मैंने पहले भी जब आप से कहा लेकिए क्यों इनके मन को ठेज पहुँचाई क्यों पहले पहले भगवान एक ती बड़ी सजा दे रखी इनको विजय आज तो मुझ से मिलने के वज़े पूछ रहे हो अनी मैं एक ऐसी जगह पर खड़ा हूँ जहां से कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा तुम्हारा दुख परेशानी क्या मुझ से अलग है विजय मैं तुम्हे तुम्हारे किसी रिष्टे या फर्स से अलग नहीं करना चाहती मगर मेरे सिने में भी एक दिल है विजय जो प्यार चाहता है खुश्या चाहता है विजय आज मेरे जनम दिन पर उसको रहट का एक तौफा ही दे दिया होता हनी मैं मानती हूँ कि प्यार ही सब कुछ नहीं होता लेकिन जिंदगे में प्यार की जगह क्या है ये भी तो मैंने तुम ही सीखा है विजय सपने मैंने भी देख डाले बहुत तुम्हारे लिए हर मुश्किल, हर ताकत से लड़ने का होसला था था मुझ में लेकिन तक्तिर ने मेरे साथ भयानाग मजाग खेला है आज जो कुछ भी भाईया के साथ हुआ उसका जबेदार मैं हूँ भाईया की जान लेने की कोशिश मैंने ही की मैंने ही उने चाकु मारा था पिच्छे, क्या कह रहे हो तुम मुझे यह सब मुझ से धोके से कराया गया था मेरी, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा विजय समझ में तो मेरे भी कुछ नहीं आ रहा पता नहीं कि इसने बाबुराम को हत्यार बना कर इस्तमाल किया मेरे भाई केके की तुम्हारे भाया के साथ कोई पुरानी दुश्मनी है उसने मुझे धंकाया था और तुम्हारे साथ रिष्टा काटने के लिए भी कहा था इस साजश के पीछे किसी का भी हाथ हो हनी उसके चेहरे पर नकाब सिर्थ तब तक है जब तक बाबुराविया ठककर मुझे नहीं मिल जाते ठककर न मुझे फोन पर सब कुछ बता दिया था इससे पहले कि पोलीस हिफाज़त के लिए पहुचती उसे उठा लिया गया अब तक उसका कुछ पता नहीं चला आप मुझे लिखेत में अपना बयान दीजिए कि केके के साथ आपकी पुराने दुश्मनी है उसलिए आपको जान से मानने की कोशिश की देखिया आपके बहुम के बाद यह मुसे कैसी दुश्मनी आपकी केके के साथ बोलिया भाया देखिये, देखिये, मिसर सक्साँ देखिये, आप इने समझाईए केके शर्का बहुत बढ़ आदमी है उपर तक महुचे है ठीक सबुद और गवान ने मिलने के वज़े से आज तक पोलिस सब बचता रहा है इनके बयान देने से हम उसके खिलाफ कुछ एक्षिन ले सकते हैं प्लीज भाईया आप बताते हैं क्यों नहीं क्या दुश्मनी है आपकी केके के साथ बोलिये भाईया बोलो भावी तो यह सब उसी का किया धरा है इतना सब कुछ बरदाश्ट की यह बैठे हैं आप उससे भी नहीं कहा आपने भावी हुआ क्या है मुझे कुछ बताते क्यों नहीं मैं बताती हूँ मुझे बोलने दीजिए यह उन दिनों की बात है जब तेरे भाईया पुना के बी-म कॉलेज में थे बचाईया साथ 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 सबीज ह helemaal गालिजीए से जिसा जुढु अलो, इस पॉलीस सेजेए? ताइज से आओ ! ऩश्फाशा आप निकार चार अुछ, डिकार चार, निकार चार, आप Pार को मुए निकार चार, निकार्ण चार। इंस्पेक्टर साफ, यह देखिया कर दो कुछ नशा करता था है? चरस, smack. इंस्पेक्टर, कतल हुआ है इसका. जरा आंखों से काला चश्मा निकालिए. कन्या ने खुन किया है इसका. उसने सरे आम कॉलिज में स... क्या गुंडा था है? काम करता था कन्या के साथ? इंस्पेक्टर, इस लड़के ने पुलिस की मदद की थी. ड्रग्स के एक बहुत बड़े स्टॉक के बारे में इंफर्मेशन दी थी इसने. और वो लगव रुपय का जहर जो पुलिस ने पकड़ा था, उसी कन्या का था. आप ज़र इधर आईए. बड़ा सिद्धी टीचर है, समझने की कोशिशी नहीं करता. जरा सोचे, इस केस को उच्छाला तो आपके कोलेज की बदनामी होगी. इस लड़के का नाम क्या है? अखिल. कन्या कौन है? गुंडा. क्या करता है? ड्रग का का कारोबार. ये लड़का कौन है? बी-म कॉलेज का स्टुडेन. फिर प्रेस, ट्रग, लोग, खन्या, अखिल. आपके कॉलेज को बढ़ी शहरत मिलेगी. मगर इंस्पेक्टर मिलेगी. सोचे, सोचे. सोचना है क्या, इंस्पेक्टर साब रेपोर्ट लिखिये. इस लड़के का हून हुआ है. मैं चश्मन दीद गवा हूँ. पुलिस टेशन चलिए. हर चीज कानुन से होगी न? चलिए. चलिए. देखे, मिस्टर सक्सेन, मैं आपके भले के लिए कह रहा हूँ. आरे, कतल की गवाई देने से जिंदगी उलट-पुलट हो जाती है. आरे, इससे सीधा सा एक्सिडेंट का केस बना करा के.. एक पुलिस ओफिसर कतल को एक्सिडेंट बना देना चाता है? वड़ी एची ड्यूटी कर रहे हैं आप. ये कुरसी और ये वर्दी क्या जच रही है आप पे? इंस्पेक्टर, आप जैसों को देखकर अपने देश के दुरभाग्यें पर तरस आता है. देखे, मिस्टर सक्सेना. दिखाईए मत लिखिए. मैंने अखिल मिश्रा का कतल होते हुए अपनी आँखों से देखा है. और खुनी इस शहर का नामी गुंडा कन्या है. लिखिए! मैंने उसके साथ हाता पाई भी किये. लेजिए, दस्त कत कीजिए. मगर लगता है आप कन्या को ठीक से जानते नहीं है. वो आज तक किसी मामले में अंदर नहीं आया. कन्या का ये रेकॉर्ड बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है आपको. इंस्पेक्टर, ये मामला कन्या के साथ साथ आपको भी भारी पढ़ेगा. तुम जैसे लोग, हम जैसो का कुछ नहीं बगाड सकते. मास्टर. तेरे पाउं के नीचे कोई जमीन नहीं. कमाल ये है के फिर भी तुझे यकीन नहीं. ठानेदार.